Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बेल के ऊपर। तो बेल के ऊपर जो हम लोग ने इससे पहले भी बात किया था, काफ़ी अच्छा एक बार जो है हम लोगों ने इसमें प्रॉफिट बुक बुक किया हुआ है। लेकिन अब फिर से जो है आपको इसके वीकली चार्ट पे एक अच्छा ब्रेकआउट दिख रहा है, तो इसलिए जो है हम लोग फिर से इन डिटेल डिस्कशन करेंगे जो क्या हम लोगों का ट्रेडिंग प्लान होने वाला है। नेक्स्ट वीक में जो है हम लोग इसको कैसे ट्रेड कर सकते हैं और जो है आ, आप किन लेवल पे हम लोगों का एंट्री पॉइंट होने वाला है, क्या हम लोगों का स्टॉप लॉस होने वाला है। तो चलिए अब जो है हम लोग एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बेल का वीकली चार्ट खुला हुआ है। वीकली चार्ट में अगर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे क्लियरली जो है ये लेवल्स का ब्रेकआउट होते हुए नजर आ रहा है और ये जो है सितंबर मंथ से आपको इस लेवल पे रेसिस्टेंस फेस कर रहा था और यहाँ के इस लेवल के ऊपर जो है 220 के ऊपर ये क्लोजिंग नहीं दे पा रहा था। इस वीकली चार्ट में अभी जो रिसेंट वीक आपको क्लोज हुआ है, इसके वीकली चार्ट में आपको यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है 220 लेवल के ऊपर क्लोज हुआ है। तो स्टॉक जो है आपको काफ़ी अच्छे लेवल्स पे यहाँ पे क्लोज हुआ है। रिसेंट के टू मंथ के हाई को यहाँ पे ब्रेक किया है। अब जो है स्टॉक में आपको एक अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है। साथ ही साथ अगर आप देखेंगे तो नीचे के लेवल से जो है आपको यहाँ पे क्लियरली एक ट्रेंड लाइन दिख रहा है और ये ट्रेंड लाइन जो है अभी आपको ब्रेक नहीं हुआ है। ब्रेक करने का जरूर कोशिश हुआ था बट आपको यहाँ पे क्लोजिंग इसके नीचे नहीं दे पाया। कंटिन्यू टू वीक जो है आपको इसी ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने का अटेम्प्ट हुआ बट ये ब्रेक नहीं हुआ और सेम उसी ट्रेंड लाइन के सपोर्ट से जो है एक अच्छा ब्रेकआउट कैंडल बना है और वीकली चार्ट पे ये ब्रेकआउट है। तो काफ़ी अच्छे लेवल्स हैं। जो लोग यहाँ पे आपको सिक्स मंथ टू वन ईयर के लिए भी पोजीशन बनाना चाहते हैं तो वो लोग भी यहाँ पे बना सकते हैं। बिल्कुल 200 के नीचे जो है 195 के पास जो है आपका स्टॉप लॉस होगा। अगर 195 के नीचे वीकली कैंडल क्लोज होता है तो आप वहाँ से एग्जिट कर सकते हैं। लेकिन वीकली कैंडल पे आप जब एंट्री लेते हैं तो फिर आपका जो है होल्डिंग पीरियड भी उसी के according six month to one year minimum हो जाता है। और आगे जितना अच्छा आप उसको होल्ड कर सकते हैं, जितना अच्छा अपने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ पोजीशन में बने रह सकते हैं। तो इसलिए वीकली चार्ट में एक अच्छा ब्रेकआउट है। आपको 220 के लेवल के ऊपर जो है यहाँ पे एक अच्छा ब्रेकआउट आया है। सेम चीज़ अगर हम अब हम लोग डेली चार्ट में देखते हैं तो डेली चार्ट में भी आपको सेम चीज़ दिखेगा, जो यहाँ पे आपको 220 के लेवल के ऊपर ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट के बाद आपको एक हॉल्ट कैंडल मिला, फिर से ब्रेकआउट हुआ और यहाँ पे फिर से जो है एक हॉल्ट कैंडल बनता हुआ दिख रहा है। तो इसलिए जो है ऑलरेडी आपको बन चुका है। तो एक बार फिर अगर इस लेवल के ऊपर निकलेगा तो एक अच्छा मोमेंटम जो है आपको इस स्टॉक में देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे जो है हम लोगों का सिंपल ट्रेडिंग प्लान होने वाला है। हम लोग 15 मिनट के टाइम फ्रेम में ट्रेड करेंगे और ट्रेड हम लोग तब करेंगे जब आपको इस 225 के लेवल के ऊपर अगर ये स्टॉक निकल जाता है, यहाँ पे अगर एक 15 मिनट का कैंडल क्लोज देता है तो फिर जो है हम लोग इस स्टॉक में एक अच्छा एंट्री ले सकते हैं। क्योंकि आप देखिए यहाँ से यहाँ एक मूव हुआ, उसके बाद जो है स्टॉक कंसोलिडेट किया, सेम मूव फिर हुआ यहाँ पे, उसके बाद फिर से स्टॉक में जो है आपको रिट्रेसमेंट आया और यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है। तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम में अगर इस लेवल का ब्रेकआउट होता है तो शॉर्टर टाइम फ्रेम में आपको एक रेंज ब्रेकआउट होगा और यहाँ पे जो है ज़्यादा बड़ा आपका स्टॉप लॉस नहीं है। इस कंसोलिडेशन लेवल के नीचे आपको अपना स्टॉप लॉस रखना है तो 218 पे जो है आपका स्टॉप लॉस है, सेवन टू एट पॉइंट का आपका स्टॉप लॉस होने वाला है। टारगेट जो है सिक्सटीन टू ट्वेंटी पॉइंट का पहला टारगेट होगा। उसके बाद जो है आगे के टारगेट के लिए भी आप लोग जो है यहाँ पे होल्ड कर सकते हैं, लेकिन पहले वेट कीजिए। 225 के लेवल के ऊपर अगर एक 15 मिनट का कैंडल बनता है और क्लोज होता है अच्छा कैंडल, कुछ इस टाइप का बुलिश कैंडल, तो फिर जो है आपको यहाँ पे एक अच्छा मोमेंटम अपसाइड में देखने को मिल सकता है, क्योंकि वीकली कैंडल भी आपको बुलिश है, डेली चार्ट में भी बुलिश है, तो शॉर्टर टाइम फ्रेम में भी आपको एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिलेगा। तो इसलिए जो है आप लोग लेवल्स को नोट डाउन कर लीजिए। अगर ट्रेड एग्जीक्यूट होगा तो मैं आपको TELEGRAM ग्रुप में भी अपडेट कर दूंगा। TELEGRAM ग्रुप को अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप लोग जो है TELEGRAM ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। और एक बार अगर 225 के लेवल के ऊपर स्टॉक क्लोज होता है 15 मिनट के टाइम फ्रेम में तो आप वहां पे पोजीशन भी बना सकते हैं। 218 आपका स्टॉप लॉस होने वाला है, टारगेट जो है आपका 16 टू 20 पॉइंट का टारगेट होने वाला है। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों ने लेवल्स को नोट डाउन कर लिए होंगे और एनालिसिस आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को एनालिसिस अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।